इंटरनेशनल किसी ने पहुंचाया भोजपुरी को, this is पवन सिंह। खेसारी जी ने मुझे बैक टू बैक बहुत सारी फिल्मों से आउट किया, बॉलीवुड को लेकर के आए भोजपुरी में पवन सिंह।
भोजपुरी सुपरस्टार पवन सिंह के लिए पूनम दूबे ने जो बोला है वो शायद कोई और एक्ट्रेस करेज नहीं कर सकती है बोलने का। जी हाँ, आपने अभी सुना जो कुछ पूनम दूबे ने बोला है पवन सिंह के लिए, पवन सिंह और खेसारी के लिए। यहाँ पर उन्होंने ये भी कहा कि खेसारी ने बैक टू बैक उन्हें कई फिल्मों से निकलवा दिया और वो सारी फिल्में बड़ी थी, आज पूनम का कैरियर कहीं और होता। वैसे आपको बता दें, इससे पहले रितेश पांडे भी इसी तरह का इल्ज़ाम खेसारी लाल यादव पर लगा चुके हैं कि जब रितेश के कैरियर के शुरुआती दिन थे तभी रितेश का एक बहुत ही बेहतरीन गाना खेसारी ने गा दिया था चुरा के, और यहाँ पर रितेश ने लाइव में आकर ये बोला था कि उनका तो कैरियर ही ख़त्म हो चुका था, लेकिन वो दर्शकों का प्यार था और भगवान और माँ वृंदवासिनी की कृपा थी कि उनका कैरियर फिर से चमक उठा, नहीं तो उन्होंने आस ही छोड़ दी थी कि वो कभी भोजपुरी इंडस्ट्री में लौट कर आएंगे। यहाँ पर पूनम दूबे ने ये कहा है कि इंटरनेशनल अगर भोजपुरी को कोई जानता है तो लॉलीपॉप गाने से जानता है, वो भी पवन सिंह का है, और बॉलीवुड को अगर भोजपुरी में किसी ने लाया है तो वो कोई और नहीं पवन सिंह है। ये सारा इंटरव्यू एक सोशल मीडिया साइट के लिए दिया है पूनम दूबे ने, और पूनम दूबे ने यहाँ अपने दिल की बात रखी है। खेसारी के लिए उन्होंने कहा नो डाउट वो बेहतरीन कलाकार हैं, अच्छी कलाकार हैं, लेकिन उन्होंने बहुतों का कैरियर ख़राब किया है, मैं इसका एक एग्जाम्पल हूँ। वैसे खेसारी पर प्रमोद प्रेमी ने भी कई बार इल्ज़ाम लगाया है कि खेसारी लाल यादव ने उनके कई गाने चुरा कर गाए हैं, और तो और प्रदीप पांडे चिंटू हों या फिर समर सिंह, सभी पर खेसारी लाल यादव ने कुछ न कुछ ऐसा ज़रूर किया है जिससे इन सारे स्टार्स के कैरियर पर कुछ न कुछ रुकावट ज़रूर आई है। क्या कहेंगे आप हमारे इस वीडियो के बारे में? कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।